जी राजगढ़ वासियों नमस्कार, मेरा नाम कृष्णपाल राठौर है और आप MHARO RAJGARH का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आपाधापी का दौर है और हमारे साथ मध्य प्रदेश के कांग्रेस प्रवक्ता हैं और ब्यावरा से इनको जो प्रभार दिया गया है कांग्रेस की तरफ से वो बड़ा संजीदा प्रभार है। तो सर रवि दांगी जी नाम है, तो सर आपसे आपका परिचय सबसे पहले जानना चाहूँगा।
मेरा परिचय इतना है कि कांग्रेस का एक कार्यकर्ता हूँ और मुझे ब्यावरा विधानसभा की जिम्मेदारी दी गई थी, जिसका निर्वाह मैंने एक प्रयास किया है और उसका निर्वाह करके मैं वापस रवाना हो रहा हूँ।
रवि सर, कैसा रहा अभी तक का अनुभव, क्योंकि ये आखिरी दौर था चुनाव प्रचार का और राजगढ़ की जनता क्या वाकई में कांग्रेस का साथ देगी?
देखिए, जनता तो हमेशा ही कांग्रेस का साथ आज़ादी से लेकर निरंतर देते रही और अभी भी दे रही है, लेकिन कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी कुछ ऐसी पॉलिसियाँ खेल लेती हैं जो जनता को गुमराह करने वाली होती है।
हम्म।
उस गुमराह के अंतर्गत जनता सही गलत में कहीं उलझ जाती है। लेकिन इस बार जो राजगढ़ की जनता में मैंने देखा है, राजा साहब के प्रति प्रेम, कांग्रेस पार्टी के प्रति प्रेम, वो पूरी तरीके से हमें निकल कर दिखा है, उभर कर दिखा है और निश्चित ही यहाँ पर कांग्रेस के पक्ष में रिजल्ट आएगा।
नहीं, प्रेम तो सर विधानसभा में भी दिखा था, लेकिन रिजल्ट अनुकूल नहीं आ पाए, फिर ऐसे में क्या?
देखिए, मैंने अभी यही कहा, मैंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी कुछ ना कुछ ऐसी स्थितियाँ बना देती है जो जनता को गुमराह करती है। एक जादू आपने देखा होगा, काला जादू जिसे कहते हैं, जिसमें लोगों की कुछ समय के लिए सोचने समझने की शक्ति जो होती है वो कमज़ोर पड़ जाती है। तो उन्होंने जो स्टॉक खेला, जो कि मैं कह सकता हूँ लाडली बहना, एक हमें समझ नहीं, मतलब उन्होंने जो थी कांग्रेस की, लेकिन उसे चुरा लिया भारतीय जनता पार्टी ने और चुरा के उसे के माध्यम से उन्होंने सीट बटोरने का कार्य किया।
हम्म। हम्म।
लेकिन उसके अलावा एक ईवीएम पे भी हमेशा प्रश्न चिन्ह लगता है और ईवीएम पर प्रश्न चिन्ह कोर्ट तक गया है और निरंतर जो इंडिया गठबंधन
हम्म। हम्म। कोर्ट ने खारिज कर दिया ना सर, सुप्रीम कोर्ट ने।
हंड्रेड वन परसेंट। लेकिन बात समझें कि जो मैंने कहा कि प्रश्न तो लगता है।
हम्म।
आप देखिए राजगढ़ की, अगर राजगढ़ जिले की बात करें, पाँचों विधायकों के जो रिजल्ट आए एक जैसे, कैसे संभव है? मतलब जनता ने एक जैसे हार, एक जैसे आंकड़े लगभग है जो भी आ रहे हैं, मतलब हर जगह आप इंदौर जाइए, विदिशा जाइए, जहाँ भी एक जैसा हम जिले वाइज देखें तो जो हारे कांग्रेस के कैंडिडेट वो लगभग एक आंकड़े में हारे, थोड़े आज आगे पीछे हारे। तो मैं समझता हूँ कि एक कहीं ना कहीं एक बड़ी सेटिंग के अंतर्गत जो भी चीज़ें हुई हैं, लेकिन इसे कितना माने नहीं माने वो वाली बात है। लेकिन मैंने, आपने मेरे से पूछा तो मेरे व्यक्तिगत मैंने जवाब दिए।
अच्छा, रोडमल नागर जी यहाँ से कैंडिडेट है, मोदी जी के चेहरे पर चुनाव लड़ रहे हैं। मोदी जी का तो बड़ा चेहरा है, रोडमल जी का मैं भी नहीं मानता हूँ।
देखिए, दुख इस बात का ही तो होता है जनता को हम यही बताना चाहते हैं कि आपके क्षेत्र में आप क्षेत्र के हिसाब से नेता चुन रहे हैं। आप रोडमल नागर जी को आपने दो बार चुना, दो बार चुनने के बाद दस साल में रोडमल नागर जी आपके गाँव में कितने आए, आपने कितना विकास किया, आपने कितना काम किया, जनता का किया नहीं किया, लेकिन यहाँ समझ के आया मुझे समझ में कि रोडमल नागर जी ने स्वयं व्यक्तिगत बहुत काम कर लिया अपना। तो मैं समझता हूँ जनता को ये समझाना और समझने की ज़रूरत है कि नरेंद्र मोदी जी के नाम पर वोट नहीं देना है, क्षेत्र के नाम पर वोट देना है। यहाँ पर जैसे राजा साहब और रोडमल जी के बीच में अगर लड़ाई है चुनाव को लेकर, तो कौन ज़्यादा हमारे काम आया है। अगर यहाँ देखा जाए तो निश्चित ही जो लोग हैं उन्होंने देखा है मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह जी के रूप में, सांसद मुख्य दिग्विजय सिंह के रूप में उन्होंने काम देखे हैं उनके जनता के प्रति, वो उन कामों को उन्होंने पसंद किया है। यही कारण है कि आज पाँचों सीटें राजगढ़ जिले में ना होने के बावजूद भी कार्यकर्ताओं की संख्या निश्चित ही मैं बता रहा हूं भारतीय जनता पार्टी से ज़्यादा कांग्रेस की निकल कर आई है इस लोकसभा चुनाव में।
थोड़ा सा मेरे मन का सवाल था, चूँकि राजगढ़ ज़िले को आप समझते हैं, आप यहाँ पर प्रचार प्रसार के लिए भी आए और आपको ब्यावरा का प्रभारी भी बनाया गया, सारी चीज़ें ठीक है, ब्यावरा में ठीक है, ब्यावरा में कांग्रेस के चूँकि पुरुषोत्तम दांगी थे, खिलचीपुर में हजारी लाल दांगी हैं, आप दांगी समाज से ही आते हैं, तो समाजवाद भी जो है इस पर हावी होगा क्या इस चुनाव में?
देखिए, हाँ, ये प्रश्न भी आपका एक बहुत अच्छा प्रश्न है। यहाँ पर दिग्विजय सिंह जी उस शख्सियत का नाम है जो पूरे देश में जानी जाती है कि सारे धर्मों के लोगों को लेकर, सारे समाज के लोगों को लेकर चलते हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ा उदाहरण है सारे समाज, सारे धर्मों को लेकर चलने वाले व्यक्तित्व का। तो यहाँ पर सारे समाज के लोग, दांगी समाज हो, सौंधिया समाज हो, गुर्जर समाज हो, सारे समाज के लोगों का प्रेम, स्नेह और आशीर्वाद राजा साहब के साथ है, देखने को मिला है।
आपके समाज का?
बिल्कुल, हंड्रेड वन परसेंट।
खिलचीपुर में?
देखिए, खिलचीपुर में भी मिलेगा हंड्रेड परसेंट। राजा साहब के साथ में उन्होंने, जब मैंने बताया ना आपको, सांसद रहे, मुख्यमंत्री रहे और उसके बावजूद भी जब नहीं रहे तब भी उनके दरवाजे पे, उनके पास कोई भी व्यक्ति गया है, खाली नहीं आया है। और मुझे बताइए, जनता को क्या चाहिए? जनता को अपने काम चाहिए। और अगर राजा साहब ने पद पर रहते हुए, मुख्यमंत्री रहते हुए, सांसद रहते हुए, ना रहते हुए भी अगर जनता की सेवा की है तो कोई भूलता है क्या? और जब कोई नहीं भूलता है तो अब तो जनता की निभाने की बारी आई है, तो जनता क्यों नहीं निभाएगी? और हर हाँ
रवि सर, मेरा एक छोटा सा ये था कि राजा साहब मुख्यमंत्री थे, पूर्व मुख्यमंत्री थे, हमारा जिला इतना पिछड़ा हुआ फिर भी कैसे?
देखिए, एक बात बताइए, आप उस समय के राज्य शासन के खजाने की बात करिए, कितना कर्ज में था, आज बात करिए कितना कर्ज में। पहले क्या होता था, आप हमारे पिताजी और दादाजी भी कर्ज लेने में डरते थे एक तरीके से।
हम्म। हम्म।
ऐसा लगता था भाई कर्ज नहीं लेना है, कर्ज नहीं लेना है, काम करना है। इसी प्रकार से राज्य के अंदर भी राजा साहब जब मुख्यमंत्री थे, कर्ज लेना उचित नहीं समझते थे, काम करना उचित समझते थे।
हम्म।
जो खजाना हुआ करता था उसकी उतनी इनकम राज्य स्टेट लेवल पर नहीं हुआ करती थी, लेकिन फिर भी जितना भी होता था उन्होंने काम किए। राजगढ़ में भारतीय जनता पार्टी जिन कामों का श्रेय ले रही है, शिलान्यास लगा रही है, बड़े-बड़े देश के नेताओं को बुलवाकर ये जताने की कोशिश कर रहे हैं भाषणों के माध्यम से कि राजगढ़ में हमने काम किए हैं।
हम्म।
तो आप अगर उनकी पुरानी पृष्ठभूमि पे जाएँ और उनके आधारशिला पे जाएँ कि आधार किसने रखा है, तो निश्चित ही राजा दिग्विजय सिंह जी के नाम के निकलेंगे।
नहीं, मोदी जी ने रिमोट कंट्रोल दबाया ना रवि सर, मोहनपुरा, कुंडालिया, ये तमाम सारी सौगातें जिस रोड पर हम चल रहे हैं वो मोदी जी की देन है, नितिन गडकरी की देन है। तो इससे कैसे निपटेंगे फिर? जनता तो यही बोलती है कि अच्छा रोड मिल रहा है, अच्छी बिजली मिल रही है साहब, कोई दिक्कत नहीं।
तो ये जनता को समझना पड़ेगा ना। रोडमल नागर जी दस साल पहले क्या थे, दस साल बाद दो हज़ार बीघा के मालिक बने हैं या वेयर हाउस के मालिक बने हैं।
हम्म।
मैं नहीं कह रहा हूँ, ये जनता कह रही, जनता ने बताया मुझे।
हम्म।
और राजा साहब जब मुख्यमंत्री थे, सांसद रहे और आज वापस जनता के बीच में उनके पास क्या है, तो ये जनता को तय करना पड़ेगा कि नेता बनने के बाद में कौन ईमानदारी से काम कर रहा है, कोई जनता के हित में काम कर रहा है।
हम्म।
अब आप रिमोट की बात कर रहे हैं, इसी रिमोट के खिलाफ ये भारतीय जनता पार्टी हमेशा रही है। ये तो राजीव गांधी की देन है ना कि उनके हाथ में आज रिमोट भी है, नहीं तो रिमोट कहाँ से आता है इस देश के अंदर।
हम्म। हम्म।
तो इस देश की आज़ादी के बाद आप समझते हैं इस बात को कि इस देश की क्या हालत थी। इस देश को खड़ा धीरे करते करते इस स्थिति में लाए लोकतंत्र संविधान के बलबूते पर कि आज मोदी जी इस देश के प्रधानमंत्री बन गए, है ना।
हम्म।
और आज देश के प्रधानमंत्री बनने के बाद 400 पार की बात करते हैं, उसी लोकतंत्र संविधान को खतरे में डालते हैं, युवाओं को, युवाओं के रोजगार को खतरे में डालते हैं, महिलाओं की सुरक्षा को खतरे में डालते हैं, किसानों को उनकी फसलों का उचित दाम देना उचित नहीं समझते और देश को कर्जदार बनाते हैं और देश के विकास की बात करते हैं।
एक अंतिम, एक अंतिम सवाल रवि सर आपसे, रोडमल नागर जी और दिग्विजय सिंह में कांटे की टक्कर है क्या?
कहीं से कहीं तक नहीं है। दिग्विजय सिंह जी अपने आप में एक राष्ट्रीय नेता हैं और बहुत बड़े नेता हैं और कार्यकर्ताओं के साथ जनता के दिलों पर राज करने वाले राजा हैं। निश्चित ही बहुत अच्छे वोटों से और जीतेंगे। और रोडमल नागर जी दो बार सांसद रह गए हैं। मैं समझता हूं कि कैसे रह गए हैं वो मुझे नहीं मालूम, लेकिन अब सांसद नहीं रहेंगे।
कितने वोटों से जिताएंगे राजा साहब को?
मैं तो यही कहूँगा लाखों वोटों से राजा साहब जीतेंगे। हम्म
सौ परसेंट एनालिसिस करके जा रहे हैं।
हंड्रेड वन परसेंट क्यों नहीं जीतेंगे? राजा साहब दिलों पर राज करते हैं, राजगढ़ के और जनता के लिए बहुत काम किया है उन्होंने, और इस उम्र तक उन्होंने जितने काम किए हैं वो मुझे जनता के बयानों पे दिखे हैं। मैं जब ब्यावरा विधानसभा के गांव, शहर, गलियों में बूथ लेवल तक गया, है ना, बूथ लेवल तक गया, वरिष्ठ लोगों से मिला, अब इन लोगों से जब मिला तो उन्होंने उनके काम बताए। जब आप काम सुनेंगे, मैं मतलब इस लेवल तक गया हूँ कि सुनने के बाद लगा कि अगर प्रदेश लेवल पर पता लगे कि राजा साहब ने इतना काम किया है, तो मैं समझता हूँ कि मुख्यमंत्रियों में स्वच्छ सभी, ईमानदारी की सभी मध्य प्रदेश के लिए राजा साहब से बेहतर किसी के हो ही नहीं सकती है।
किसी की नहीं हो सकती।
आप एक बात बताइए मुझे, राजा साहब ने हमेशा बयानों में जैसे मीडिया के माध्यम से या भारतीय जनता पार्टी ने विरोध किया है, ये जानते हैं बहुत अच्छी तरीके से राजगढ़ के लोग कि दो देश के कांग्रेस पार्टी के ऐसे नेता राहुल गांधी जी और दिग्विजय सिंह जी हो जिनकी छवि खराब करने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने बहुत कुछ कोशिश की है। तो क्यों करी? क्योंकि कहीं ना कहीं दो लोगों से डर है ना।
हम्म।
राहुल गांधी जी के साथ दिग्विजय सिंह जी से भी डरती है ना भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता, और अगर नहीं डरती है तो अमित शाह इतने, मुझे समझ नहीं आता इस देश की आप सत्ता में बैठे हो, देश के आप गृह मंत्री हो, और आप यहाँ आके एक प्रत्याशी के प्रति ऐसे बयानबाजी कर जाते हैं जिन बयानों का अगर हम अर्थ निकालें तो आपस में अगर आपको मैं और मेरे को आप बोलेंगे तो अपन लड़ लेंगे, झगड़ लेंगे।
हम्म। हम्म।
जनाजा शब्द उचित शब्द होता है क्या?
हम्म।
इन शब्दों का उपयोग करने से पहले सोचना चाहिए। आप देश के एक बहुत बड़े पद पर बैठे हैं और अगर आप नहीं सोच पा रहे हैं तो ये निश्चित है कि आप काम करने के पहले भी नहीं सोच पा रहे हैं।
हम्म।
इसलिए तो किसानों के लिए बिल लाते हो, आपको वापस लेना पड़ता है। आप हर एक मनमानी करते हैं, मणिपुर का ध्यान नहीं रखते हो, लेकिन देश में आप महिलाओं बचाने के भाषण देते हैं। तो मुझे समझ नहीं आता देश के अंदर आपसे काम हो नहीं पा रहे हैं, राज्य आपसे संभल नहीं पा रहे हैं। निरंतर आए दिन घटनाएं दुर्घटनाएं हम देख रहे हैं जो देश में नहीं होना चाहिए।
बदलाव बदलाव देखते हैं।
बदलाव बदलाव निश्चित ही है। देश के अंदर इंडिया गठबंधन की सरकार बन रही है, आप देखें रिजल्ट ज़्यादा दूर नहीं है। एक
राजा साहब को कौन सा मंत्री बनाएँगे?
देखिए, राजा साहब तो हमारे मंत्री, जनता के मंत्री तो अभी भी हैं। मैं समझता हूं कि राजा साहब पद पर थे और पद पर नहीं थे तब भी जनता के काम नहीं रुके। उन्होंने तो पद पर रहते हुए भी जनता के काम किए, पद पर नहीं रहते हुए भी जनता के काम किए। अब मंत्री बने नहीं बने तो भी वो जनता के कामों में तो रुकावट आ ही नहीं सकती, क्योंकि राजा साहब को काम कराना बहुत अच्छे से आता है, बहुत अच्छे से काम जनता के हित में कराना आता है। अगर नहीं सुनते हैं तो उन्हें धरने पर बैठने से भी काम कराना आता है, अधिकारियों को दबा के भी काम कराना आता है और ईमानदारी से काम कराना भी आता है। बहुत मतलब राजा साहब के बारे में तो जनता भी जानती है और आप भी जानते हैं कि इस प्रदेश के अंदर और देश के अंदर जनता के हित में काम कराना आता है सत्ताधारियों से।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद रवि सर। देखना होगा कि दिग्विजय सिंह यहाँ से जीतते हैं कि नहीं जीतते हैं। बाकी कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता थे और ब्यावरा विधानसभा का प्रभार जो है रवि दांगी जी को सौंपा गया था और अभी घर जा रहे हैं तो जाते जाते ही इंटरव्यू किया और देर रात भी हो चुकी है काफ़ी और आराम से जाइएगा सर, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ है।
Thank you, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, चैनल यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।